Welcome to Dream KBC GK. दोस्तों एक बार फिर से स्वागत है आपका Dream KBC GK चैनल में। दोस्तों आज इस वीडियो के अंदर मानव शरीर के महत्वपूर्ण अंग आंख से संबंधित जनरल नॉलेज के सामान्य ज्ञान के 50 अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन लेके आए हूँ। हमारा ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, नॉलेजेबल लगता है, आपकी स्टडी में हेल्पफुल लगता है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। और अभी तक आपने हमारा यह channel Dream KBC GK channel subscribe नहीं किया है, आप हमारे चैनल पर नए हो तो दोस्तों आपको नम्र विनती रहेगी, आप नीचे रहे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबा दीजिए और बाजू में रहे बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि आपको हमारे आने वाले ऐसे ही फुल्ली नॉलेजेबल वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। दोस्तों वीडियो अंत तक देखिए, अच्छा लगे तो लाइक जरूर करना। दोस्तों इससे पहले भी मैंने मानव शरीर के बारे में तीन वीडियो अपलोड किए थे जिसमें एक से लेके पचास तक के क्वेश्चन कवर किए गए थे। पार्ट वन में एक से लेके पचास क्वेश्चन थे, पार्ट टू में पचास से लेके सौ तक के क्वेश्चन थे और पार्ट थ्री में एक सौ से लेके डेढ़ सौ तक, जिसमें मानव मस्तिष्क के बारे में पचास क्वेश्चन मैंने इससे पहले अपलोड किए थे। वो तीनों पार्ट की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिए, तो वो वीडियो आप देख सकते हो। क्वेश्चन नंबर वन फिफ्टी और इस वीडियो का पहला क्वेश्चन है, मनुष्य की आंखें किसके कारण नज़दीक और दूर की चीज़ों को आसानी से देख सकती है? मनुष्य की आंखें किसके कारण नज़दीक और दूर की चीज़ों को आसानी से देख सकती है? अगर आपको पता है तो इस क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट भी कर सकते हो। तो इस क्वेश्चन का उत्तर है एकोमोडेशन। तो मनुष्य की आंखें एकोमोडेशन के कारण नज़दीक और दूर की चीज़ों को आसानी से देख सकती है। इसे आंख की संसर्जन क्षमता, आंख की संसर्जन क्षमता या power of accommodation of eye भी कहते हैं। हमारी आंख में कितनी जटिलता है इसके बारे में कोई संदेह नहीं है। आंखें हमारे शरीर का अद्भुत अंग है। आंखों की वजह से हम मीलों दूर वस्तुओं को देखने में सक्षम होते हैं और आंख से हम रंगों की पहचान करने में सक्षम होते हैं और आंख से हमें वस्तुओं के बीच दूरी और उनमें होने वाली गतिविधियों के बारे में पता चलता है। क्वेश्चन नंबर वन फिफ्टी, आंखों आंखों में किस भाग में इमेज बनता है? मनुष्य की आंखों में किस भाग में इमेज बनता है? तो इस क्वेश्चन का उत्तर है रेटिना। तो मनुष्य की आंखों में रेटिना जो भाग है उसमें इमेज बनता है। और मानव नेत्र एक प्रकाशिक यंत्र है जो फोटोग्राफिक कैमरा की तरह व्यवहार करता है। इसके द्वारा रेटिना पर वास्तविक प्रतिबिंब बनता है। और वैसे रेटिना पर प्रतिबिंब बनने के लिए रेटिना और उसके देखे जाने वाली वस्तुओं के बीच एक निर्धारित दूरी होनी चाहिए, पर ज़्यादातर के, केसेस में कोई न कोई दृष्टि दोष पाई जाती है जिसके कारण रेटिना पर प्रतिबिंब नहीं बन पाता। यह दृष्टि दोष निकट दृष्टि दोष, दूर दृष्टि दोष, जरा दृष्टि दोष होते हैं।
क्वेश्चन नंबर 153, आंख के लेंस का फोकल लेंथ इनमें से किसके एक्शन से बदलता है? आंख के लेंस का फोकल लेंथ किसके एक्शन से बदलता है? अगर आपको पता है तो इस क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट भी कर सकते हो, अपना नॉलेज भी चेक कर सकते हो। टोटल 50 क्वेश्चन है, 50 क्वेश्चन में से कितने क्वेश्चन के आंसर आपके सही होते हैं आपको कमेंट करके हमें बताना है, अपना नॉलेज चेक करना है। तो इस क्वेश्चन का होता है सिलियरी मसल, तो आंख के लेंस का फोकल लेंथ सिलियरी मसल से के एक्शन से बदलता है। तो सिलियरी मसल या सिलियरी मांसपेशी जो आंख की सिलियरी बॉडी के एक भाग को बनाने वाली चिकनी पेशी होती है। क्वेश्चन नंबर 154, एक सामान्य मनुष्य के लिए स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी कितनी होती है? एक सामान्य मनुष्य के लिए स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी कितनी होती है? अगर आपको पता है तो इस क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट भी कर सकते हो। यहाँ पे 25 सेंटीमीटर है, 25 सेंटीमीटर, तो यहाँ पे सेंटीमीटर नहीं लिखा है, क्षमा चाहते हैं। तो 25 सेंटीमीटर, आप ज़्यादा से ज़्यादा अपनी आंख से 20 सेंटीमीटर कोई भी चीज़ दूर होती है तभी आप देख सकते हो। जैसे 20 सेंट अपनी आँख के फ़ोन रख रख के आप चेक कर सकते हो, 25 सेंटीमीटर से दूर जाए, नज़दीक जैसे जैसे आओगे ऐसे दिखना बंद हो जाएगा। और न्यूनतम दूरी 25 सेंटीमीटर होनी चाहिए, तभी कोई चीज़ को आप देख पाते हो, अच्छे से पढ़ पाते हो। और आपको बता दूं कि पूरी दुनिया में मनुष्य और कुत्ते ही ऐसे जीव हैं जिनकी आंखों का इलाज दूसरों की आंखों से बदल कर किया जा सकता है। और कुत्तों में यह गुण तभी आता है जब कुत्ते मानव के साथ रहते हैं। क्वेश्चन नंबर 155, मनुष्य की आंख में पुतली पुपिल का आकार रोशनी के हिसाब, प्रकाश के हिसाब से किसके द्वारा निर्धारित किया जाता है? तो मनुष्य की आंख में पुतली का आकार रोशनी के हिसाब से किसके द्वारा निर्धारित किया जाता है? इस क्वेश्चन का उत्तर आइरिस के द्वारा निर्धारित किया जाता है। तो आइरिस का कार्य पुतली के आकार को अनुकूलित करना है। यदि आंख में प्रवेश करने वाला प्रकाश कम हो, कम है तो पुतली अधिक फैलती है और ताकि अधिक प्रकाश आंख में प्रवेश कर सके। वहीं यदि आंख में प्रवेश करने वाला प्रकाश तेज है तो पुतली सिकुड़ जाती है। क्वेश्चन नंबर 156, धूप या ज़्यादा प्रकाश में पुतली का आकार कैसा हो जाता है? धूप या ज़्यादा प्रकाश में पुतली का आकार कैसा हो जाता है? मैंने इसका आंसर आपको पहले ही बताया है, तो कृपया कमेंट कर सकते हो, आपको बताया तो। इस क्वेश्चन का होता है छोटा हो जाता है, तो इस क्वेश्चन का छोटा हो जाता है, सिकुड़ जाती है। और आपको बताऊं कि आपकी आंखों का आकार जन्म से ही एक समान रहता है, जबकि आपके नाक और कान हमेशा बढ़ते रहते हैं। और मानव की आंख सिर्फ तीन रंगों को ही पहचान, पहचानती होती है, वह है लाल, नीला और हरा। और बाकी के बाकी के रंग इन तीनों रंग के अलग-अलग संयोजन कॉम्बिनेशन होते हैं, जिनकी वजह से मानव की आंखें बाकी रंगों को देखने में सक्षम होती है।
और आपकी आंख का आकार एक इंच होता है और इसका भार आठ ग्राम होता है। मनुष्य की आंख का भार कितना होता है? तो आठ ग्राम होता है। क्वेश्चन नंबर 157, अंधेरे या कम रोशनी में आंख की पुतली के आकार पर क्या फर्क पड़ता है? अंधेरे या कम रोशनी में आंख की पुतली के आकार पर क्या फर्क फर्क पड़ता है? तो इस क्वेश्चन में बड़ा हो जाता है। और आपको बता दूं कि मानव की आंख का कॉर्निया, जब रक्तदान करते हैं तो आंखों का कॉर्निया भाग डोनेट किया जाता है। तो आपने बहुत इसका आंसर आपको पता ही होगा, केबीसी में ये क्वेश्चन आ चुका है कि मानव शरीर आँख का कौन सा भाग डोनेट किया जाता है रक्त, जैसे कि नेत्रदान में, तो कॉर्निया। तो शार्क मछली से मिलता जुलता होता है मानव आँख का कॉर्निया जो होता है वो शार्क मछली से मिलता जुलता होता है। इसी वजह से वजह से मानव की आँख के कॉर्निया को आँख की सर्जरी के समय शार्क मछली के कॉर्निया से बदला जा सकता है। क्वेश्चन नंबर 158, मानव आंख का अलग अलग रंग किसके रंग पर निर्भर रह, निर्भर रह करता है? मानव आंख का अलग अलग रंग किसके रंग पर निर्भर करता है? अगर आपको पता है तो इस क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट भी कर सकते हो। तो इस क्वेश्चन होता है आयरिस, जिसे परितारिका भी कहते हैं। तो मानव आंख का अलग अलग रंग आयरिस के रंग पर निर्भर करता है। किसी की आंख नीली है होती है और विश्व में सबसे ज़्यादा आंख भूरे रंग की होती है और किसी की अलग अलग कलर की आंख होती है, तो वो आयरिस पर निर्भर करता है। क्वेश्चन नंबर 159, मनुष्य की आंख में कौन कौन से लेंस पाए जाते हैं? मनुष्य की आंख में कौन कौन से लेंस पाए जाते हैं? कौन से यहाँ पे? तो इसके उत्तल लेंस, उत्तल लेंस होता है, हिंदी में कॉन्क्लेक्स कॉन्वेक्स लेंस कहते हैं। यहाँ पे हिंदी में उत्तल लेंस और इसका इंग्लिश में कॉन्वेक्स लेंस कहते हैं। तो एक ही लेंस पाया जाता है। क्वेश्चन नंबर 160, मानव आंख में रेटिना पर कैसा प्रतिबिंब बनता है? मानव आंख में रेटिना पर कैसा प्रतिबिंब बनता है? अगर आपको पता है तो इस क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट भी कर सकते हो। इस क्वेश्चन का वास्तविक और उल्टा प्रतिबिंब बनता है मानव आंख में रेटिना पर। क्वेश्चन नंबर 160, मानव आंख के अध्ययन को क्या कहा जाता है? मानव आंख के अध्ययन अध्ययन को क्या कहा जाता है? इस क्वेश्चन ऑप्थेल्मोलॉजी, तो ऑप्थेल्मोलॉजी का कहा जाता है मानव आंख के अध्ययन को, इसे नेत्र विज्ञान भी कह सकते हैं हिंदी में। क्वेश्चन नंबर 162, मानव आंख के कौन से उत्तक में रक्त नहीं पाया जाता है? मानव आंख के कौन से उत्तक में रक्त नहीं पाया जाता है? इस क्वेश्चन को तो कॉर्निया। तो मानव आंख का एकमात्र ऐसा भाग है कॉर्निया, मानव शरीर का या मानव आंख का, जहां तक रक्त नहीं पहुंचता पहुंच पाता है। तो और कॉर्निया जो होता है मानव शरीर में से ऑक्सीजन भी नहीं लेता है, वो डायरेक्ट हवा में से ऑक्सीजन लेता है कॉर्निया। तो मानव आँख का के ऊपर उभरी उभरा हुआ जो भाग होता है उसे कॉर्निया कहते हैं। जैसे कि मैंने बताया है कि जब नेत्रदान करते हैं कि हमारी आंख डोनेट करते हैं तो कॉर्निया डोनेट किया जाता है। तो आंख का कॉर्निया सबसे महत्वपूर्ण होता है। और जब हमारी आंख में छोटी बड़ी छोटी बड़ी चोट छोटी बड़ी चोटें आती है तो कॉर्निया दो दिन के अंदर उसे ठीक कर देता है।
क्वेश्चन नंबर 163, निकट दृष्टि दोष, इसको मायोपिया कहते हैं। निकट दृष्टि दोष में प्रतिबिंब कहाँ बनती है? दृष्टि दोष तीन, जैसे कि मैंने बताया, निकट दृष्टि दोष, दूर दृष्टि दोष और जरा दृष्टि दोष, तीन दृष्टि दोष है। क्वेश्चन रेटिना से पहले पड़ती है निकट दृष्टि दोष ने मायोपिया में। जैसे कि निकट दृष्टि दोष को चिकित्सीय भाषा में मायोपिया कहते हैं। इसमें दूर की चीजों को स्पष्ट रूप, रूप से देखने में परेशानी आती है। और मायोपिया में आंख की पुतली आईबॉल, जिसे आई आईबॉल कहते हैं, पुपिल का आकार बढ़ने से प्रतिबिंब रेटिना पर बनने से बजाय थोड़ा आगे बनता है और ऐसा होने से दूर की वस्तुएं धुंधली और अस्पष्ट दिखाई देती है, लेकिन पास की वस्तुएं देखने में कोई परेशानी नहीं होती। एक अनुमान के अनुसार भारत की बीस से तीस प्रतिशत जनसंख्या मायोपिया से पीड़ित है। और मायोपिया तब होता है जब आंख की पुतली बहुत लंबी हो जाती है या कॉर्निया, आंख की सबसे बाहरी सुरक्षात्मक परत की वक्रता बहुत बढ़ जाती है, तब मायोपिया होता है। क्वेश्चन नंबर 160, मनुष्य की आंखों में दूरदर्शिता हाइपरमेट्रोपिया में प्रतिबिंब कहाँ बनता है? इस क्वेश्चन का रेटिना के पीछे, जो निकट दृष्टि दोष में रेटिना के से पहले बनता है और, और, और हाइपरमेट्रोपिया रेटिना के पीछे बनता है। तो हाइपरमेट्रोपिया में आंखों के, इसको दूरदृष्टि दोष कहते हैं, ये दोष उत्पन्न होने पर प्रकाश की समांतर किरण पुंज आंख आंख द्वारा अपरावर्तन के बाद रेटिना के बाद में प्रतिबिंब बनता है, न कि रेटिना पर। इस कारण पास की वस्तुओं का प्रतिबिंब स्पष्ट नहीं दूर बनती है और चीजें धुंधली दिखती है। क्वेश्चन नंबर 160, दूरदृष्टि दोष हाइपरमेट्रोपिया को दूर करने के लिए किस प्रकार के लेंस का चश्मा का प्रयोग किया जाता है? दूरदृष्टि दोष को दूर करने के लिए किस प्रकार के लेंस का चश्मा का प्रयोग किया जाता है? तो इस क्वेश्चन होता है उत्तल लेंस, कॉन्वेक्स लेंस का प्रयोग किया जाता है। दोस्तों अभी तक आपने हमारा यह channel dream KBC GK channel subscribe नहीं किया है, आप हमारी चैनल पे नए हो तो दोस्तों आपको नम्र विनती रहेगी, आप नीचे रहे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबा दीजिए और बाजू में रहे बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि आपको हमारे आने वाले ऐसे ही फुल्ली नॉलेजेबल वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। दोस्तों इस वीडियो के सारे क्वेश्चन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, हर आपकी दूसरी या तीसरी एग्जाम में मानव शरीर के बारे में, खास करके आंखों के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो ये पूरा वीडियो देखिए, उसके बाद हो सकता है तो एक आपका एक एक क्वेश्चन आप नोटबुक में लिखते जाइए। मैंने ये 500 क्वेश्चन का लगभग 500 क्वेश्चन तो हो ही जाएंगे, क्योंकि हम आपको पता ही है Dream KBC GK में कैसे कैसे वीडियो जो टॉपिक हम स्टार्ट करते हैं उसका डिटेल तक हम पूरा पूरा क्वेश्चन बना देते। तो इस वीडियो में मानव आँख के बारे में 50 क्वेश्चन है। इससे पहले भी मैंने मानव शरीर के बारे में 3 वीडियो अपलोड किए थे। पार्ट वन, पार्ट वन में 1 से लेकर 50 तक के क्वेश्चन कवर थे। पार्ट टू में 50 से लेकर 100 तक के क्वेश्चन कवर और पार्ट थ्री में मानव मस्तिष्क ब्रेन के बारे में 100 से लेके 150 का कल वीडियो मैंने डाला था, वो भी वीडियो आप देख सकते हो। तीनों वीडियो के पार्ट में डिस्क्रिप्शन में दिए हैं, तो ऐसे ही 500 तक हम क्वेश्चन प्रोवाइड करते रहेंगे। और ये सारे क्वेश्चन अगर आप लिखते जाओ और वीडियो देख के जाओगे और जब एग्जाम आए तो एक बार पढ़ लेना, तो आपके मानव शरीर के बारे में एक ही एक भी क्वेश्चन आपका एक भी मार्क्स नहीं घटे, उसकी गारंटी मैं देता हूँ। क्वेश्चन नंबर 166, निकट दृष्टि दोष मायोपिया को ठीक करने के लिए किस प्रकार के लेंस का चश्मा का प्रयोग किया जाता है? मायोपिया को ठीक करने के लिए किस प्रकार के लेंस का चश्मा का प्रयोग किया जाता है? इस क्वेश्चन का उत्तर अवतल लेंस, कॉनकेव लेंस का प्रयोग किया जाता है। क्वेश्चन नंबर 160, मानव आंख का रेटिना कैमरे के किस भाग की तरह ही काम करता है? मानव आंख का रेटिना कैमरे के किस भाग की तरह ही काम करता है? इस क्वेश्चन का उत्तर फिल्म की तरह काम करता है। मैंने ये क्वेश्चन इससे पहले हंड्रेड वन, वन हंड्रेड फिफ्टी जो क्वेश्चन मैंने डाले थे उसमें ये क्वेश्चन आ चुका था, रिपीट रिवीजन हो गया है, क्षमा चाहते हैं। अगला क्वेश्चन, विश्व में चश्मे का आविष्कार किस देश में सर्वप्रथम हुआ था? विश्व में चश्मे का आविष्कार किस देश में सर्वप्रथम हुआ था? अगर आपको पता है तो इस क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट भी कर सकते हो। इस क्वेश्चन का इटली में हुआ था विश्व में चश्मे का आविष्कार सबसे पहले, और कहीं पे ऐसा भी वर्ड फ्रांस में हुआ था। क्वेश्चन नंबर 68, बाईफोकल, बाईफोकल चश्मा की खोज किसने की थी? बाईफोकल लेंस चश्मा की खोज किसने की थी? अगर आपको पता है तो इस क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट भी कर सकते हो। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। इस क्वेश्चन बेंजामिन फ्रैंकलिन, तो बेंजामिन फ्रैंकलिन ने बाई बायोफोकल, बाईफोकल चश्मा की, के लेंस चश्मा की खोज की थी। क्वेश्चन नंबर 169, मनुष्य की आंख की किस बीमारी में आंसू सूख जाते हैं? मनुष्य की आंख की कौन सी बीमारी में आंसू सूख जाते हैं? तो इस क्वेश्चन जेरोफ्थाल्मिया, तो जेरोफ्थाल्मिया की बीमारी में आंसू सूख जाते हैं। क्वेश्चन नंबर 170, आपकी कौन सी बीमारी आंख की, यहाँ पे आंख की है, कौन सी बीमारी बुजुर्ग लोगों को होती है? आंख की कौन सी बीमारी बुजुर्ग लोगों को होती है? तो इस क्वेश्चन जरा दृष्टि दोष, जरा दृष्टि दोष जिसे प्रेस पियोपिया कहते हैं। तो यहाँ पे जरा दृष्टि दोष में निकट दृष्टि दोष और दूर दृष्टि दोष दोनों दोष होता है, जिसमें मनुष्य दूर की वस्तु तथा नजदीक की वस्तु को स्पष्ट नहीं देख पाता है। इस दृष्टि दोष को जरा दृष्टि दोष कहते हैं। और कारण समायोजन क्षमता का कम हो जाना या दोष उम्र ढलने के पश्चात ही दिखाई देता है। और इस प्रकार के दोष से निवारण के लिए हमें द्विफॉक्सी, द्विफॉक्सी लेंस का प्रयोग किया जाता है।
क्वेश्चन नंबर 170, बुजुर्गों में होने वाली बीमारी जरा दृष्टि दोष प्रेस बायोपिया को ठीक करने के लिए किस प्रकार के लेंस का उपयोग किया जाता है? तो जरा दृष्टि दोष को इंग्लिश में प्रेस बायोपिया कहते हैं, प्रेस बायोपिया कहते हैं। तो द्विफोकल लेंस का प्रयोग किया जाता है बुजुर्गों में होने वाली बीमारी जरा दृष्टि दोष को ठीक करने के लिए। क्वेश्चन नंबर 170, रोहे, रोहे रोग या ट्रेकोमा, रोहे रोग या ट्रेको, ट्रेकोमा मनुष्य के कौन से अंग में होने वाला एक बहुत पुराना संक्रामक रोग है? तो इस क्वेश्चन का आंख, ट्रेकोमा मनुष्य के आंख में होने वाला एक बहुत पुराना संक्रामक रोग है। क्वेश्चन नंबर 170, रोहे रोग या ट्रेकोमा किसके संक्रमण के कारण होता है? इस क्वेश्चन बैक्टीरिया कैले, कैलेमीडिया ट्रेकोमाटिस, बैक्टीरियम कैलेमीडिया ट्रेकोमाटिस के संक्रमण से होता है रोहे रोग, जिसको हिंदी में इंग्लिश में ट्रेकोमा कहते हैं। क्वेश्चन नंबर 174, आंखों का काला छिद्र जहां से प्रकाश प्रवेश करता है उसे क्या कहते हैं? आंखों का काला छिद्र जहां से प्रकाश प्रवेश करता है उसे क्या कहते हैं? अगर आपको पता है तो इस क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट भी कर सकते हो। क्वेश्चन का होता है पुतली कहते हैं, पुपिल। क्वेश्चन नंबर 170, रेटिना का कौन सा भाग प्रकाश की मात्रा वस्तु के रंगों व आकृतियों का ज्ञान कराती है? इस क्वेश्चन रेटिना की शलाकाय एवं शंकु, रेटिना की शलाकाय एवं शंकु जो रेटिना का एक भाग है जो प्रकाश की मात्रा वस्तु के रंगों व आकृतियों का ज्ञान कराती है। क्वेश्चन नंबर 176, मानव नेत्र लेंस कौन सी पेशी पर टिका रहता है? मानव नेत्र लेंस, मानव आंख का लेंस कौन सी पेशी पर टिका रहता है? तो इस क्वेश्चन सिलियरी पेशी, मानव नेत्र लेंस सिलियरी पेशी पर टिका रहता है। क्वेश्चन नंबर 170, मानव नेत्र में आंसू किस ग्रंथि के द्वारा निकलते हैं? मानव नेत्र में आंसू निकलते हो किस ग्रंथि के द्वारा निकलते हैं? अगर आपको पता है तो इस क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट भी कर सकते हो। कई एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता जा चुका है और पूछा है और बार बार पूछा भी जाता है और पूछा भी जाएगा, तो आपको पता है तो इस क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट भी कर सकते हो। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो इस क्वेश्चन का लक्रिमल ग्रंथि, तो लक्रिमल ग्रंथि से के द्वारा निकलता है मानव नेत्र में आंसू। क्वेश्चन नंबर 178, मानव नेत्र के आंसू में कौन सा अम्ल होता है? मानव नेत्र के आंसू में कौन सा अम्ल होता है? अगर आपको पता है तो इस क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट भी कर सकते हो। ये भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो इसके सियालिक अम्ल, तो सियालिक अम्ल होता है मानव नेत्र के आंसू में। क्वेश्चन नंबर 1 सेवन, मनुष्य की आंखें कितने डिग्री तक देख सकती है? मनुष्य की आंखें कितने डिग्री तक देख सकती है? तो इस क्वेश्चन का उत्तर 150 डिग्री तक देख सकती है मनुष्य की आंखें। क्वेश्चन नंबर 180, मानव आंख में कॉर्निया और लेंस के बीच में कौन सा द्रव्य होता है? मानव आंख में कॉर्निया और लेंस, लेंस के बीच में एक स्थान जगह होती है, वहां कौन सा द्रव्य होता है?
इस क्वेश्चन नेत्रोद या जलीय द्रव्य, जिसे जलीय द्रव्य भी कहते हैं, नेत्रोद कहते हैं, तो जल, जलीय द्रव्य होता है जो आंसू बनाता है और अपनी आंखों को शरीर में से विविध पोषक द्रव्य प्रोवाइड करता है। क्वेश्चन नंबर 181, शंकु कोशिका कॉन सेल व शलाका कोशिका रॉड सेल भी कहते हैं, मानव नेत्र में कहाँ पाई जाती है? शंकु कोशिका या शलाका कोशिका मानव नेत्र में कहाँ पाई जाती है? अगर आपको पता है तो इस क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट भी कर सकते हो। इस क्वेश्चन का उत्तर रेटिना में पाई जाती है शंकु कोशिका और शलाका कोशिका। Very very important question. Question number 182, आंख के रेटिना पर बने प्रतिबिंब को किसके द्वारा मस्तिष्क में भेज दिया जाता है? आंख के रेटिना पर बने प्रतिबिंब को किसके द्वारा मस्तिष्क में भेज दिया जाता है? इस क्वेश्चन का दृष्टि तंत्रिका द्वारा, ऑप्टिक नर्व द्वारा। क्वेश्चन नंबर 183, अगर प्रतिबिंब रेटिना से हटकर नीचे बनने बनने पर क्या बनता है? अगर प्रतिबिंब रेटिना से हटकर नीचे बनने पर क्या बनता है? रेटिना, रेटिना पर नहीं बनेगा तो अंध बिंदु बनता है। क्वेश्चन नंबर 184, आंखों में आने वाले बैक्टीरिया को किसके द्वारा नष्ट किया जाता है? आंखों में आने वाले बैक्टीरिया को किसके द्वारा नष्ट किया जाता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो इस किस लिसोजाइम या लाइसोजाइम एंजाइम द्वारा नष्ट किया जाता है आंखों में आने वाले बैक्टीरिया को। क्वेश्चन नंबर 185, मनुष्य की आंख का व्यास लगभग कितना होता है? मनुष्य की आंख का व्यास लगभग कितना होता है? अगर आपको पता है तो इस क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट भी कर सकते हो, ये एग्जाम आगे इससे पहले पूछा गया है। तो इस क्वेश्चन का 2.5 सेंटीमीटर, 2.5 सेंटीमीटर होता है मनुष्य की आंख का व्यास। क्वेश्चन नंबर 186, वर्णांधता, वर्णांधता से ग्रस्त व्यक्ति को किन रंगों में अंतर समझ नहीं आता है? वर्णांधता से ग्रस्त व्यक्ति को कौन से रंगों में अंतर समझ नहीं आता है? तो इस क्वेश्चन का उत्तर है लाल और हरा रंग। तो ज़्यादातर हर आपके पूरे दुनिया में हर बारह व्यक्ति से बारह व्यक्ति में से एक व्यक्ति को ये रोग होता है, ये, ये, ये परेशानी आती है आंख में। क्वेश्चन नंबर 187, मानव आंख लगभग कितने मेगापिक्सल की होती है? मानव आंख को मेगे मेगापिक्सल को गिना देखा जाए मेगापिक्सल के हिसाब तो कितने मेगापिक्सल की होती है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ही है। तो इस क्वेश्चन तो पाँच सौ छिहत्तर मेगापिक्सल की होती है। क्वेश्चन नंबर 188, मनुष्य प्रति मिनट औसतन कितनी बार पल के झपका लेता है? मनुष्य के मनुष्य प्रति मिनट औसतन कितनी बार पल के झपका लेता है? तो इस क्वेश्चन का उत्तर बारह से सोलह बार, बारह से सोलह बार प्रति मिनट पल के झपक जब। क्वेश्चन नंबर 189, मनुष्य की आंखों का दृष्टि का स्थायित्व स्टेबिलिटी, स्टेबिलिटी ऑफ विजन कितना होता है? तो इस क्वेश्चन वन अपॉइंट सिक्सटीन सेकंड, तो वन अपॉइंट सिक्सटीन सेकंड होता है।
क्वेश्चन नंबर 190, मानव आंख कितनी परतों से बनी होती है? मानव तीन परतों, श्वेत पटल, चोरॉइड और रेटिना। श्वेत पटल, कोरॉइड और रेटिना से बनी होती है। मनुष्य की आंख की तीन परतें होती है। क्वेश्चन नंबर 191, आंख के, मनुष्य के आंख के किस परत में रक्त पाया जाता है? मनुष्य के आंख के किस परत में रक्त या रक्त कोशिकाएं पाई जाती है? तो इस क्वेश्चन कोरॉइड, चोरॉइड में रक्त कोशिका या रक्त पाया जाता है। क्वेश्चन नंबर 192, कॉर्निया की गोलाई में अनियमितता के कारण नेत्र में कौन सा दोष होता है? कॉर्निया की गोलाई में अनियमितता के कारण नेत्र में कौन सा दोष हो जाता है? तो इस क्वेश्चन एस्टिगमेटिज्म, एस्टिगमेटिज्म ये दृष्टि वैषम्य कहते हैं। तो कॉर्निया की गोलाई में अनियमितता के कारण नेत्र में ये दोष हो जाता है, उम्र बढ़ने के साथ होता है ये भी। क्वेश्चन नंबर 193, कॉर्निया पर हुए घाव को क्या कहा जाता है? कॉर्निया पर हुए घाव को क्या कहा जाता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। तो इस क्वेश्चन कहते हैं कॉर्नियल अल्सर, कॉर्नियल अल्सर कहा जाता है। अगर छोटा मोटा घाव होता है तो कॉर्निया खुद ठीक कर देता है, बड़ा घाव होता है तो प्रॉब्लम आ जाती है। क्वेश्चन नंबर 194, आंखों का वह पारदर्शी भाग होता है जिस पर बाहर का प्रकाश पड़ता है और उसका प्रत्यावर्तन होता है। आंखों का वह पारदर्शी भाग होता है जिस पर आ, बाहर का प्रकाश पड़ता है और उसका प्रत्यावर्तन होता है। तो इसके स्वच्छ मंडल या कनिनिया भी कहते हैं इसको और कॉर्निया भी कहते हैं। आंखों का वह पारदर्शी भाग होता है जो बाहर उभार होता है, वो पारदर्शी उभार होता है जिसको उभार भी कहते हैं कॉर्निया। क्वेश्चन नंबर 190 कौन से विटामिन की कमी के कारण कॉर्निया खराब हो जाता है? जो आंखों में रतौंधी भी आती है, कौन से विटामिन की कमी के कारण रतौंधी आती है? तो इस क्वेश्चन का तो विटामिन ए की कमी के कारण रतौंधी की बीमारी होती है, मतलब उसमें रात में नहीं दिखाई देता है। क्वेश्चन नंबर 190, मनुष्य की आंख, आंखों को आकार कौन प्रदान करता है? मनुष्य की आंखों को आकार कौन प्रदान करता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसके नेत्र काचाभ द्रव्य, हिंदी में वेट्रस हुमोर, नेत्र काचाभ द्रव्य होता है वो मनुष्य की आंख, आंखों को आकार प्रदान करता है। क्वेश्चन नंबर 1, नेत्रोद या एक्वाइस हुमर, ने, नेत्रोद या एक्रोइस, एक्वाइस हुमर का मुख्य कार्य क्या होता है? अगर आपको पता है तो इस क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट भी कर सकते हो। तो इसके आंसू बनाने का इसका मुख्य कार्य होता है नेत्रोद, जिसे दृष्टि द्रव्य भी कहते हैं। क्वेश्चन नंबर 198, मनुष्य की आंखों का कौन सा सेल काली और सफेद रंग की रोशनी दिखाता है? मनुष्य की आंखों का कौन सा सेल काली और सफेद रंग की रोशनी दिखाता है? तो इस क्वेश्चन के अंदर रॉड सेल, क्वेश्चन नंबर 199, मनुष्य की आंखों पर लेंस कहाँ पाया जाता है? तो इस क्वेश्चन पुतली के पीछे पाया जाता है मनुष्य की आंखों में लेंस। क्वेश्चन नंबर 200, प्रकाश की कौन सी घटना के कारण मनुष्य आंखों से देख पाता है? प्रकाश की कौन सी घटना के कारण मनुष्य आंखों से देख सक देख पाता है? तो इस क्वेश्चन मतलब परावर्तन के कारण। तो आखिर दोस्तों यहाँ पे ये वीडियो समाप्त। आखिर में मैं आंखों के बारे में कुछ रोचक इफेक्ट फैक्ट बताऊँ, इंपॉर्टेंट इंटरेस्टिंग फैक्ट बताऊंगा, जो आप जाके आप सुन के आप आश्चर्यचकित हो जाओगे कि हमारी आँख हमारे लिए कितनी इंपॉर्टेंट है। जैसे कि मैंने आपको बताया, हमारी आंखों की मोतियों मतलब आई बॉल्स को छोड़कर हमारे शरीर के सारे हिस्से उम्र के साथ साथ बढ़ते रहते हैं और इंसान की आंखें जन्म से लेकर मृत्यु तब तक हमेशा एक ही आकार के रहते हैं, आंख वो कभी बढ़ता नहीं है। लेकिन 40 की उम्र के बाद आंखों के ऊपर एक परत पर जाती है, जिस वजह से लोगों को चश्मा लेने की ज़रूरत पड़ सक पड़ जाती है। और हमारे आँख की कॉर्निया हमारे शरीर का एकमात्र ऐसा टिश्यू है जिसमें खून नहीं बहता है और कॉर्निया ऑक्सीजन हमेशा आंखों के बाहर से लेती है। और हम कभी आंख खुली रखकर छींक मारना असंभव है, आंख खुली रखकर छींक नहीं मार सकते। और पुराने समय में समुद्री डाकू अपने कान में बाली इसलिए डाल कर रखते थे क्योंकि वह मानते हैं कि ऐसा करने से उनकी आंखों की दृष्टि बेहतर होती है। और लोगों की आंखों की 45% तक पुतलियाँ तब फैल जाती है जब वो उस व्यक्ति को देखता है जिसे वो प्यार करते हैं। और बच्चे जन्म के समय रंगों की पहचान करने में सक्षम नहीं होते हैं। जिन लोगों की आंखें नीले रंग की होती है उन सभी लोगों के पूर्वज समान होते हैं, क्योंकि दस हज़ार साल पहले सभी लोगों की आंखें भूरे रंग की होती थी। फिर किसी ने अनुवांशिक उत्परिवर्तन जेनेटिक मोटे मोटेशन को विकसित किया, जिसकी वजह से लोगों की आंखें नीले रंग की हो गई थी। और मनुष्य की आंखें 500 अलग अलग तरह के सेल छाया में अंतर को बता सकती है। और हाँ, हमारी आंख में दस करोड़ सत्तर लाख टेन करोड़ सेवन जीरो सेवेंटी लाख सेल होते हैं, जो प्रकाश के प्रति बहुत बहुत ही संवेदनशील होते हैं। हर बारह बारह में से एक पुरुष को रंगों को ना पहचानने का विकार होता है, मैंने आपको पहले बताया। और भूरे रंग की आंखें वास्तव में नीचे से नीले रंग की होती है। और ऐसी लेज़र मशीन भी है जो भूरे भूरी आंखों को नीले रंग की आंख में तब्दील कर लेती है। और ऐसे भी रंग होते हैं जिनको देखना मानव की आंख के लिए असंभव है। और दुनिया में सबसे आम आंखों का रंग भूरा ही होता है, सबसे ज़्यादा भूरे रंग की आंखों होती है दुनिया में। और आपकी आंखों का आकार जन्म से ही एक समान हो रहता है, और जबकि आपके नाक और कान हमेशा बढ़ते रहते हैं। और मानव की आंख सिर्फ तीन रंगों को पहचान पहचानती होती है, वह है लाल, नीला और हरा। मैंने आपको बताया बाकी के रंग इन तीन रंगों के अलग अलग संयोजन कॉम्बिनेशन के होते हैं, जिनकी वजह से मानव की आंखें बाकी रंगों को देखने में सक्षम होती है। नींद के बाद आपके शरीर के अंगों को सक्रिय होने में थोड़ा समय लगता है, लेकिन आपकी आंखें ट्वेंटी फोर बाई सेवन हमेशा सक्रिय रहती है।
और औसतन हमारी पूरी ज़िंदगी में हमारी आंखें दो करोड़ चालीस लाख अलग अलग तस्वीरें देख चुकी होती है पूरी लाइफ में। और लोग कंप्यूटर पर किताबें, किताबों के मुकाबले 25% धीमी रफ्तार से पढ़ जा पाते हैं। जो, जो हम नॉर्मली किताब पढ़ते हैं, हमको बुक पढ़नी चाहिए, बुक पढ़ने, पढ़ने में हम फास्ट पढ़ पाते हैं। अगर ये स्मार्टफोन या कंप्यूटर में जो पढ़ते हैं उसकी रफ्तार 25% धीमी होती है। तो हमेशा हमें हमारी जो परंपरागत जो बुक होती है वही पढ़नी चाहिए। तो books are our best friend. अगर आप ज़्यादा से ज़्यादा बुक पढ़ेंगे तो आपका नॉलेज और भी स्ट्रांग हो जाए। जो दुनिया में सबसे सक्सेस व्यक्ति है, महान पुरुष है, वो सारे पुरुष बुक पढ़ के ही महान हुए। तो आपको बुक पढ़ना चाहिए। ऐसे ज़्यादा कंप्यूटर पे बैठे रहने से, ज़्यादा मोबाइल यूज़ करने से आंखों को नुकसान होता है और हमारी रोशनी भी जा सकती है, हम अंधे भी हो सकते हैं। तो कृपया बुक को ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ें। Books are our best friend. जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।